दो दिन की मुलाकातों में ही साथी नहीं बनता है कोई, कहते हैं जिसको प्यार सभी एक तरफा होता नहीं। दोस्तों, आपने इंग्लिश में वो कहावत जरूर सुनी होगी कि Rome was never built in a day और Rome was not built in a day. बस यही लेकर मैं आप सभी दोस्तों से एक गुजारिश करना चाहूंगा। हमने आपके कमेंट्स पढ़े कमेंट सेक्शन में, सबसे पहले तो thank you कि आपने अपने कमेंट्स डाले वहां पर, और आपके मेन कमेंट्स यही रहते हैं कि हमने इस ग्रैंड लीग में पार्टिसिपेट किया, हम नहीं जीत पाए, मुझे इतना लॉस हुआ, ये हुआ वो हुआ। ठीक है, हम सभी कमेंट्स का हम आदर करते हैं, लेकिन आपको ये भी जताना चाहते हैं कि जो भी होता है तुरंत आपको चेंज नजर नहीं आएगा, आपको थोड़ा संयम रखना पड़ेगा। तो पहले आप Fantasy Gully के साथ जुड़िए, जो आप जुड़ चुके हैं, thank you very much, लेकिन Fantasy Gully के साथ जुड़े रहने का सिर्फ फायदा नहीं होगा, आपको Fantasy Gully को फॉलो भी करना पड़ेगा। फॉलो का मतलब है सिर्फ सोशल पे फॉलो नहीं, आपको मैच ज्यादा से ज्यादा मैचेस Fantasy Gully पे फॉलो करने पड़ेंगे, देखने पड़ेंगे कि उनकी वीडियो एनालिसिस है या फिर उनका रिटर्न एनालिसिस क्या कहता है, किस तरह की टीम बनती है, और फिर ये सब जांच पड़ताल के बाद फिर आप ग्रैंड लीग में कूदे। कहने का मतलब यही है कि आप धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट्स करें, छोटे छोटे लो टू मीडियम इन्वेस्टमेंट्स रखें, हेड टू हेड कॉन्टेस्ट ज्यादा खेलें अगर आप एक्सपर्ट नहीं है तो। और एक बार आपको इस सभी चीजों के बारे में काफी अच्छी जानकारी मिल जाती है आपके हिसाब से, फिर आप ग्रैंड लीग में खेलने के लिए तैयार हो जाते हैं। Fantasy Gully के साथ जो बहुत पहले से जुड़े हुए हैं वो आपको बता सकते हैं कि वो भी ग्रैंड लीग से जीतते हैं। शायद शुरू शुरू में ये नहीं हुआ हो, लेकिन अब धीरे धीरे डेफिनेटली वो हो जाता है। तो संयम बहुत ही बड़ा फैक्टर है जब आप फैंटेसी खेलते हैं। तो हर दिन सेम नहीं होता, कोई कोई दिन अच्छे होते हैं, कोई कोई दिन बुरे। आपको सिर्फ ये देखना है कि आप संयम किस तरह बरकरार रखते हैं जब आपके बुरे दिन आते हैं। और Fantasy Gully आपको ये वादा जरूर करता है, प्यार कभी एक तरफा नहीं होता। आपने हम पर भरोसा दिलाया है, आपने हमसे प्यार किया है, बदले में हम आपको सूद समेत ज्यादा से ज्यादा मदद करेंगे, आपको प्रॉफिट्स कैसे कमाएंगे ये बताएंगे, टीम्स कैसे बनानी है, जीतना कैसा है, कैसे है, ये तो आपको कोई भी बता देगा। आप पूरी इंटरनेट भरी पड़ी हुई है, खास करके टेलीग्राम पे, यहाँ पर वहाँ पर, कि ये टीम आपको 1 करोड़ की लॉटरी लगवा देगी, ये ग्रैंड लीग में पार्टिसिपेट करने से आपको ये मिल जाएगा वगैरह वगैरह। लेकिन हम आपको प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के बारे में भी बताएंगे। तो वो Fantasy Gully से जुड़े रहने का एडवांटेज है। बाकी प्लीज़ यूट्यूब पे आप हमारे वीडियोस देख रहे हैं उन्हें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, लेकिन हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहां पर एक बेल आइकन है, उस पर क्लिक कीजिए ताकि जैसे ही नया वीडियो बने आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और काम थोड़ा आसान करने के लिए प्लीज Fantasy Gully का ऐप डाउनलोड कर लीजिए। गूगल प्ले स्टोर में ऑलरेडी Fantasy Gully का ऐप आ चुका है।
और अगर आपके पास गूगल प्ले स्टोर नहीं है तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पर क्लिक करके आप अपनी सहायता जरूर कर सकते हैं। और जहां तक संयम की बात है, आपने इतना संयम तो दिखाया ही है ये सब सुनने के लिए, अब और भी संयम दिखा दीजिए ये जानने के लिए कि इस वीडियो में आपके लिए क्या रखा है। नमस्कार दोस्तों, मैं कार्तिक अय्यर अपने पूरे Fantasy Gully टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर। ये है video for India versus Sri Lanka second test जो खेला जाएगा बेंगलुरु में। और बड़ी बात यह है कि ये एक डे नाइट टेस्ट मैच है। पहले टेस्ट मैच को देखकर किसी को भी ज्यादा सरप्राइज नहीं हुआ रहेगा, क्योंकि ये एक्सपेक्टेड था कि भारत आसानी से जीत जाएगा, वो भी इनिंग्स डिफीट के साथ जीता है। तो हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये दूसरी टेस्ट में भी आपको वही मिलने वाला है। शायद इनिंग्स डिफीट हो या नहीं हो ये तो पता नहीं, लेकिन एक करारी करारी हार श्रीलंका के मुंह पर शायद एक बार फिर लग सकती है, क्योंकि भारत की स्किल सेट काफी बेहतरीन है, तो उस हिसाब से श्रीलंका थोड़ी कमजोर है। आपको इस वीडियो से क्या क्या मिल सकता है, सबसे पहले तो पिच रिपोर्ट, कंडीशंस के बारे में हम चर्चा जरूर करेंगे। फिर किस तरह के बल्लेबाज आपके टीम में होने चाहिए, मेन बल्लेबाज तो आपके टीम में होंगे ही, वो तो हम बताएंगे ही, लेकिन उनके अलावा डिफरेंशियल पिक्स कौन कौन से होने चाहिए जो आपको शायद दूसरों के मुकाबले एक बेहतर मौका दे जीतने का। और फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन, कैप्टन और वाइस कैप्टन को चुनना भी एक अदा है, वो भी तय करता है कि आप कितने हद तक एक कॉन्टेस्ट जीत सकते हैं। और अंत में इन सभी का मूल किस तरह के कॉन्टेस्ट में आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए, इसकी एक झलक भी हम आपको जरूर दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले रुख करते हैं बेंगलुरु की तरफ, जहां पर एक दूसरा टेस्ट मैच खेला जाएगा। इन्हें आप दो तरफ से देख सकते हैं। सबसे पहले तो बेंगलुरु स्पिन, दूसरी बात डे नाइट टेस्ट मैच। तो डे नाइट टेस्ट मैच कभी बेंगलुरु में खेला नहीं है। इनफैक्ट मैं एक्चुअली थोड़ा बहुत सरप्राइज्ड हूँ जहां तक ये जो मैचेस हुए हैं ना भारत में टेस्ट मैचेस में और टेस्ट ग्राउंड के रिगार्डिंग, तो 2012 से ना मान लो एक अकाल सा पड़ गया है बेंगलुरु में। 10 वर्ष होने आ गए और 10 वर्ष में ये मात्र चौथी मैच है बेंगलुरु में। 2012 में भारत ने न्यूजीलैंड के खिलाफ खेला था, उसके बाद 2015 में दक्षिण अफ्रीका के साथ, 2017 में ऑस्ट्रेलिया के साथ और 2018 में अफगानिस्तान के साथ। वो मोर और लेस अफगानिस्तान को एक इंस्पिरेशन के लिए थी, थोड़ी बहुत मदद की तरफ से थी। उनका ये टेस्ट क्रिकेट में वो जस्ट कदम बढ़ा रहे थे, तो उस हिसाब से भारत ने उनकी मदद ज़रूर की थी। तो ऐसे में एक लॉन्ग लास्टिंग स्टैट निकालना थोड़ा मुश्किल ज़रूर बनता है क्योंकि क्रिकेट बदल चुका है। अगर आप क्रिकेट की बात करें तो 2010 के पहले क्रिकेट जो है शायद उतना फास्ट नहीं खेला जाता था जितना अब खेला जाता है। अब आप कौन से भी मैच में देखिए, आपको 3, 3.5 के नीचे रन रेट दिखते ही नहीं है। एक ज़माना हुआ करता था जब 2, 2.5 के आगे भी रन रेट अगर हो तो अच्छा माना जाता था, लेकिन आजकल 3 के नीचे टेस्ट मैच में भी रन रेट खराब ही माना जाता है। और अगर आप पहला टेस्ट मैच देखें, भारत ने तो श्रीलंका पर धावा ही बोल दिया था। शुरू के 15-20 ओवर जो थे भारत करीब करीब 5 के रन रेट पर पहुंच चुका था। तो आपको पिच के हिसाब से तो कुछ ज्यादा फर्क नजर नहीं आएगा, लेकिन क्यूरियसली एक चीज मुझे जरूर नजर आई है, वो ये कि अमूमन जब हम भारत में मैच खेलते हैं तो हम कहते हैं कि आप उस टीम से ज़्यादा प्लेयर्स लो, इनफैक्ट उस टीम से क्यों, आप टीम बैटिंग फर्स्ट को ज़्यादा एडवांटेज है, यही माना जाता है। लेकिन यहाँ पर थोड़े नंबर्स अलग है। बेंगलुरु को अगर हम देखें तो टीम जो पहली बैटिंग कर रही है उससे ज़्यादा उतना सक्सेस नहीं मिला है। अगर मैं आपको रिकॉर्ड बना के बता दूं तो फिर अफगानिस्तान के खिलाफ भारत ने 474 जरूर बनाए थे 2018 में, लेकिन उसके पहले ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेली थी 2017 में 189 पे ऑल आउट पहली पारी में। फिर उसके पहले दक्षिण अफ्रीका ने भारत के साथ 2015 में खेला था, उसमें दक्षिण अफ्रीका 214 ऑल आउट। तो कहने का मतलब यह है कि शायद बेंगलुरु एक ऐसा पिच है जहां पर फील्डिंग फर्स्ट ये बेटर साबित हो, लेकिन आपको उससे क्या लेना देना, आपको तो ये जानना है कि एडवांटेज आपका किसमें है। देखिए प्लेयर्स तो आप भारत से ही ज्यादा लेंगे, ये तो गिवन है, लेकिन अगर भारत पहले बैटिंग करता है तो आप भारत से 6 प्लेयर ले, श्रीलंका से 5 ले सकते हैं, और अगर भारत पहले फील्डिंग करता है तो फिर आप भारत से 7 प्लेयर ले सकते हैं। इन्वेस्टमेंट के बारे में मैंने बता दिया आपको, लो टू इन मीडियम ही रखे। एक बार फिर बता देता हूं कि अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं है तो आप हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में भाग लें, छोटे छोटे कॉन्टेस्ट में, लेकिन ज्यादा कॉन्टेस्ट में आपकी जीत डेफिनेटली होगी। अगर आप बड़े ग्रैंड लीग में पार्टिसिपेट करेंगे तो फिर वो कहते हैं ना अंग्रेजी में, do not keep all your eggs in one basket. तो अगर वो बास्केट टूट गई है तो फिर सारे अंडे आपके चले जाएंगे। तो आप वो जो अंडे हैं अलग अलग बास्केट्स में रखें थोड़े थोड़े करके, तो आपके इन्वेस्टमेंट्स जो हैं ऐसे सिक्योर रहेंगे और आपको प्रॉफिट्स मिलने के ज्यादा चांसेस हैं। चलिए अब देखते हैं कि कौन से खिलाड़ी आपको वो प्रॉफिट्स दिला सकते हैं। ऋषभ पंत और निरोशन डिक्वेला को अपनी टीम में जरूर रख सकते हैं। भाई पहले मैच में हमने सोचा जरूर था कि ऋषभ पंत को बैटिंग का मौका मिलेगा या नहीं, लेकिन उन्हें मिलता है। ऋषभ पंत को बैटिंग का मौका मिल ही रहा है क्योंकि बैंगलोर में, क्योंकि हम कह रहे हैं कि पहले बल्लेबाजी थोड़ी मुश्किल रहेगी। आप शायद ओपनर्स भी इतना ज़्यादा कंसिस्टेंटली परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं भारत के लिए भी टेस्ट मैचों में। रोहित शर्मा स्टार्ट जरूर दे रहे हैं लेकिन एक लंबी पारी नहीं खेल पा रहे हैं, तो उस हिसाब से शायद ऋषभ पंत को ज़्यादा बैटिंग मिलने के चांसेस हैं। तो ऋषभ पंत को आप अपनी टीम में जरूर रखें। स्टैट्स के बारे में कोई आर्ग्यूमेंट नहीं है, 145, 173, 50, 109 और 106। वहीं पर निरोशन डिक्वेला, इनका पॉइंट ऑफ व्यू अलग है, इनका तो टॉप ऑर्डर हार्डली चलता है और गिने चुने प्लेयर्स ही परफॉर्म करते हैं, तो इनके हिसाब से निरोशन डिक्वेला आपके टीम में डेफिनेटली होने चाहिए। और जहां तक बैटिंग रिकॉर्ड्स का सवाल है तो पिछले डे नाइट मैचेस में अगर हम बात करें तो डे नाइट मैचेस में टॉप 3 रन गेटर्स में निरोशन डिक्वेला थर्ड है, यानी इनके पास अनुभव है, 3 मैचेस खेली हैं, 6 पारियां खेली है, उसमें 35 का एवरेज है और क्रूशियली 75 का स्ट्राइक रेट है। तो और ये आपको दिखाता है, ये डे नाइट के रिकॉर्ड नहीं, ये टेस्ट मैचेस के रिकॉर्ड्स है। पिछले मैच में दूसरी पारी में निरोशन डिक्वेला एक लॉस्ट कॉस्ट के भले खेल रहे थे, लेकिन उससे जरूर इस मैच में उनको कॉन्फिडेंस आएगा। 78 अंक हासिल किए थे, उसके पहले 137, 62, 82 और 170। ये हो गए हमारे विकेट कीपर्स। अब आते हैं बैट्समैन के ऊपर, तो इस खिलाड़ी के आगे देखने का कोई पॉइंट ही नहीं है, दिमुथ करुणारत्ने। जैसे कि हमने कहा था कि किस्मत भी इनके साथ रहती है, हालांकि इनके स्टैंडर्ड के हिसाब से पहले टेस्ट मैच में बहुत ही कम अंक बनाए थे इन्होंने, सिर्फ 70 अंक दिलाए, उसके पहले 59, लेकिन उसके पहले भर भर के इन्होंने पॉइंट्स दिए हैं। तो दिमुथ करुणारत्ने को आप अपनी टीम में रखें। और एक और वजह है, डे नाइट टेस्ट मैच में श्रीलंका के लिए सबसे ज्यादा रन गेटर रहे हैं दिमुथ करुणारत्ने। करीब करीब 60 का एवरेज है, 58 का एवरेज है और इन्होंने एक शतक भी जड़ाया हुआ है इस फॉर्मेट में, डे नाइट वाले फॉर्मेट में। तो इसीलिए दिमुथ करुणारत्ने को आप अपनी टीम में जरूर रखें। दूसरा नाम एक है रोहित शर्मा। अब रोहित शर्मा का नाम हम क्यों लेना चाह रहे हैं? जी हाँ, मैंने आपको कहा था कि ओपनर के हिसाब से रोहित शर्मा ने अपनी कंसिस्टेंसी लेवल थोड़ी कम कर दी है, 55, 96, 58, फिर बीच में 137 और 183। प्रॉब्लम यह है कि रोहित शर्मा सेट हो जाते हैं और ऐसे लग रहे हैं कि आज तो इनका सेंचुरी बनाने का मूड है और जैसे ही वो लग जाता है वो अपना विकेट गंवाकर चले जाते हैं। पिछले टेस्ट में भी वही हुआ, एक अच्छी गेंद रोहित शर्मा को आउट नहीं, वो तो कभी कभार 100 गेंदों में एक बार होता है या 100 बार में एक बार होता है, लेकिन बहुत ज्यादा बार ये अपना विकेट फेंक कर चले जाते हैं। लेकिन बेंगलुरु का एक खास लगाव रहेगा रोहित शर्मा के साथ, वो ये कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उन्होंने इसी मैदान पर दोहरा शतक जड़ा था 9 साल पहले, लेकिन फिर भी ओडीआईज में एक दोहरा शतक जड़ा था 2013 में। तो वो शायद रोहित शर्मा को अच्छा रहेगा कि इस मैदान पर मैं रन जरूर बना लेता हूं। तीसरी बात ये कि वो कप्तान है, उनके जहन में रहेगा कि अगर मैं अपनी टीम को एक अच्छी स्टार्ट देता हूं तो फिर मैं डेफिनेटली ज़्यादा रन्स बना सकता हूँ और मेरी टीम भी ज़्यादा रन्स बना सकती है। रेड बॉल क्रिकेट में उन्होंने ज़्यादा रन बनाए नहीं हैं, लेकिन ये एक अच्छा मौका है जहां पर ऑपोजिशन इतनी अच्छी बॉलिंग अटैक लेकर नहीं आ रही है, कंडीशंस आपके फेवर में है, आपका घर है, आपका बैकयार्ड है, इसलिए रोहित शर्मा आपके लिए क्रूशियल प्लेयर बन सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं ऑलराउंडर्स की तरफ। तो यहाँ पर इस मैदान पर ऑलराउंडर्स आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। पहले जो लीस्ट फेवरेबल है उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो धनंजय डिसिल्वा पिछले मैच में थोड़े बहुत अंक कमाए थे, लेकिन पिछले मैच के पहले अच्छे फॉर्म में आ रहे थे। 64, 224, 115, 85 और 216, ये इनका फॉर्म रहा है टेस्ट मैच क्रिकेट में। और श्रीलंका जरूर उम्मीद करेगा कि इस मैच में भी धनंजय डिसिल्वा रन्स बनाए, विकेट्स लें और जो फैंटेसी खेल रहे हैं वो फैंटेसी वाले सोच रहे होंगे कि उन्हें पॉइंट्स दें। अब आते हैं हैवी ट्रैफिक एरिया में। जी हाँ, हैवी ट्रैफिक एरिया। फैंटेसी का एक रूल है दोस्तों कि आप एक टीम से 7 ही प्लेयर ले सकते हो, अनफॉर्चुनेटली, नहीं तो किसी किसी का बस चलता तो वो 11 के 11 भारत से ही खिलाड़ी ले सकता। फिर आपको प्राइसिंग का भी देखना पड़ेगा, जैसे कि अश्विन का प्राइसिंग है 9.5, जडेजा का प्राइसिंग है 10, और अब बापू भी आ रहे हैं दूसरे मैच में। हाँ बिल्कुल, बापू आवे छे, तो आप उन्हें अपनी टीम से बाहर कैसे रख सकते हैं। लेकिन जो पहले उस पिछले मैच में परफॉर्म किए थे उनके बारे में बात करते हैं। रविचंद्रन अश्विन बेशक आपके टीम में होने ही होने चाहिए। पिछले मैच में भी उन्होंने अपनी स्किल के बारे में एक एग्जीबिशन दिया ही था। 201 पॉइंट ड्रीम टीम के सेकंड हाईएस्ट पॉइंट स्कोरर थे। और दक्षिण अफ्रीका में भी भले ही भारत श्रृंखला हार गई हो, वहां पर भी अश्विन ने अच्छी गेंदबाजी डेफिनेटली की थी। और जहां तक रविंद्र जडेजा का सवाल है, रविंद्र जडेजा तो वैसे ही अच्छे फॉर्म में आ रहे हैं। पिछले मैच में जिन्होंने अपना कप्तान बनाया था, very good, proud of you guys. और रविंद्र जडेजा इस मैच में भी अपनी छाप छोड़ सकते हैं, पर प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम ऑफ प्लेंटी, और वो क्या है ये मैं आगे आगे बताऊंगा इस वीडियो में। वैसे तो ये मैनहट्टन देखकर कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि सब अच्छा ही है यहाँ पर। जडेजा के बारे में 390, 184, 116, 85 और 60। और अगर आप ऑप्टिमिस्ट हैं, जिसे सब दुनिया में सब कुछ, जिसका नजरिया हमेशा पॉजिटिव होता है, तो आप ऐसे भी देख सकते हैं पिछले 5 मैचों में लगातार हर एक मैच के साथ जडेजा की वैल्यू बढ़ती जा रही है। 60, 85, 116, 184 और फिर 390। अब ऊपर वाला ही बता सकता है कि बेंगलोर वाले मैच में जडेजा कितना <laughs> अंक दिलाएंगे। तो ये हो गए जडेजा के पॉइंट्स। अब आते हैं गेंदबाजी पर। तो गेंदबाजी में यहाँ पर आप सुरंगा लकमल को जरूर कंसिडर कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि डे नाइट टेस्ट मैचेस में श्रीलंका की तरफ से लीडिंग विकेट टेकर हैं सुरंगा लकमल। 13 विकेट लिए हैं उन्होंने 3 मैच में और एवरेज है 17.53। तो वो पिंक बॉल अलग होता है रेड बॉल से, उनकी उसकी ग्रिप अलग रहती है, तो इन्हें आदत है उस गेंद से गेंदबाजी करने की, तो डेफिनेटली वो इस गेंद के साथ कुछ ना कुछ करने की कोशिश ज़रूर करेंगे। वहीं पर भारत की तरफ से आप चाहे कितने भी स्पिनर्स हैं, मोहम्मद शमी को आप टीम से बाहर रख ही नहीं सकते, इन्हें आपको कंसिडरेशन में रखना ही पड़ेगा। तो आप पॉइंट्स भी देख सकते हैं, पिछले 5 मैचों में इन्होंने ज़बरदस्त गेंदबाजी की है, 91, 60, 70, 183 और 95 अंक हासिल किए हैं। तो ये हो गए हमारे प्लेयर सजेशंस। अब आते हैं हमारे डिफरेंशियल पिक्स। जी हाँ, आप डिफरेंशियल पिक्स तो आप नॉर्मल पिक्स तो रखेंगे, जो प्लेयर्स मैंने आपसे बात की वो आप क्या बहुत सारे लोग रखेंगे, क्योंकि ये गो टू प्लेयर्स है। आप इन गो टू प्लेयर्स के बिना तो टीम बना नहीं सकते, लेकिन कोई कोई तो कुछ कुछ वो कहते हैं ना तुर्क का इक्का, तो ऐसे खिलाड़ी होते हैं जो आपके गेम को ना ऐसे यूं बदल देते हैं। वो होते बहुत कम लोगों के पास और जो इन्हें ऐसे जोकर की तरह निकालते हैं ना, वो मैच का रुख पलट सकते हैं। सबसे पहले ऐसे खिलाड़ी हैं विराट कोहली। विराट कोहली क्यों बन जाते हैं भाई? क्योंकि ये कि शायद बहुत कम लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि विराट कोहली रन्स बनाएंगे, थोड़े कम उनकी फॉर्म, let's accept it, उनकी फॉर्म जो है कम चल रही है, चाहे वो ओडीआई हो, T20 हो या फिर टेस्ट हो। और जो विराट कोहली कंसिस्टेंटली एक बार 100 बनाते जा रहे थे, अब 50 तक भी बहुत मुश्किल से पहुंच रहे हैं। लेकिन शायद इतिहास उन्हें इसका मौका ज़रूर देगा, क्योंकि डे नाइट टेस्ट मैचेस में भारत की तरफ से विराट कोहली ने सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं, 241 रन और औसत है 60। तो इस औसत के साथ वे डेफिनेटली एक्सपेक्ट करेंगे कि जो सेंचुरी काफ़ी टाइम से विराट कोहली का पीछा या विराट कोहली जिसका पीछा कर रहे हैं, वो आखिरकार वो सेंचुरी उन्हें प्राप्त हो जाए। ये हो गए एक डिफरेंशियल पिक। और दूसरे डिफरेंशियल पिक हमारे बापू अक्षर पटेल। प्रॉब्लम ये है कि आप इतने सारे प्लेयर्स को लेंगे, किन्हें आप बाहर रखेंगे? अगर आप ऋषभ पंत को ले रहे हैं, विराट कोहली को ले रहे हैं, रोहित शर्मा को ले रहे हैं, रविचंद्रन अश्विन को ले रहे हैं, रविंद्र जडेजा को लेंगे, मोहम्मद शमी को भी लेंगे और फिर अक्षर पटेल को भी लेंगे। चलिए आपके 7 इंडियन प्लेयर्स तो हो गए, लेकिन क्या आपके पास वो अमाउंट बचेगी वो पर्स में जहाँ के आपको पूरे के बाकी के 4 प्लेयर को भी लेने हैं? ये आपको सोच समझ के लेना पड़ेगा। लेकिन हाँ, मैं ये सजेस्ट करूंगा कि हो सकता है, ये ज़रूरी नहीं है। मैं जानता हूं कि रविंद्र जडेजा पिछले मैच में मैच विनिंग परफॉर्मेंस लेकर आ रहे हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो या तो आप अक्षर पटेल, रविंद्र जडेजा और आर अश्विन तीनों को अपनी टीम में ले सकते हैं बिना कोई डाउट के। अगर हम लीडिंग विकेट टेकर्स की बात करें, वो भी red ball pink ball cricket में, माफ कीजिएगा, भारत की तरफ से दो लीडिंग विकेट टेकर्स हैं। सबसे पहले तो आर अश्विन 12 विकेट और उसके बाद अक्षर पटेल 11 विकेट, और उन्होंने अहमदाबाद में जो इंग्लैंड के खिलाफ परफॉर्मेंस दी थी उसके बाद उन्हें टीम से बाहर रखना मुश्किल है। वो फर्स्ट टेस्ट से इसलिए बाहर थे क्योंकि उनको एक चोट भी हुई थी और कोविड भी हुआ था। अब वो फिट होकर वापस आ रहे हैं, तो हम तो ये आपको सजेस्ट जरूर करेंगे कि आप अश्विन और अक्षर इन दोनों को कैसे भी करके अपनी टीम में रखें। जडेजा आपकी टीम में फिट होते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा जब 3 स्पिनर होते हैं तो कोई ना कोई एक अंडर बॉल जरूर होता है। पिछले मैच में जयंत यादव थे और अक्षर पटेल 90% जयंत यादव की जगह ही इस टीम में आएंगे, तो उस हिसाब से आप जरूर अपनी अक्ल जरूर ऑन कीजिएगा और अपनी टीम बनाइएगा। तो चलिए हम चलते हैं हमारे प्लेयर्स की तरफ, यानी कौन आपके कैप्टन और वाइस कैप्टन बन सकते हैं। तो यहाँ पर एक रेयर चीज, टेस्ट मैच है तो आप चाहे तो एक बॉलर को या खास करके एक स्पिनर को अपना कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं, जैसे कि रविचंद्रन अश्विन, ये आपके लिए एक सेफ पिक हो जाते हैं। अक्षर पटेल डेफिनेट हो जाते हैं। रविंद्र जडेजा ये भी आपके लिए थोड़े 50-50 हो सकते हैं कि कैप्टन या वाइस कैप्टन, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा जब 3 स्पिनर होते हैं तो फिर एक डेफिनेटली अंडर बॉल हो जाता है और एक गट फीलिंग है कि शायद रविंद्र जडेजा इस मैच में अंडर बॉल हो सकते हैं, जरूरी नहीं है लेकिन हो सकते हैं। अब दूसरे सेफ खिलाड़ी बन जाते हैं दिमुथ करुणारत्ने, ये आपके सेफ कैप्टन बन सकते हैं। रिस्की कैप्टन पिक्स में आप रोहित शर्मा और पाथुम निसंका को रख सकते हैं। पाथुम निसंका इसके लिए कि भले ही वो श्रीलंका के टॉप बैट्समैन में से एक बनते जा रहे हैं, लेकिन अभी भी एक लंबा सफर तय करना है। और रोहित शर्मा सिंपली because वो फॉर्म अच्छा दिखाते हैं लेकिन उस फॉर्म को कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाते हैं। तो आप अपनी टीम में जितना हो सके उतने स्पिनर्स और ऑलराउंडर्स रखें, और अगर आपका मन करे तो एक बॉलर कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन रख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारे प्लेयर सजेशंस। अब बढ़ते हैं हमारे कॉन्टेस्ट सेक्शन की तरफ। तो यहाँ पर Fantasy Gully हर मैच के मैच सेंटर में आपको कॉन्टेस्ट सेक्शन बताता है, जिसमें आपको ये तय करना है कि आपको कौन सी रणनीति चाहिए। आप सेफ खिलाड़ी हैं, रिस्की हैं, अगर आप नए हैं तो छोटे हेड टू हेड कॉन्टेस्ट में भाग लीजिए, लो टू मीडियम इन्वेस्टमेंट्स रखिए। अगर आप एक्सपीरियंस्ड हैं तो बिंदास आप ग्रैंड लीग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट को थोड़ा सोच समझ के कीजिए। चलिए, that's all from this particular episode. मैं कार्तिक अय्यर अपने पूरे Fantasy Gully टीम की तरफ से आपसे विदा लेता हूं। जाने से पहले मैं आपसे यही दरख्वास्त करूंगा कि प्लीज Fantasy Gully को फॉलो करते रहिए, ऐप डाउनलोड कीजिए। टॉस के बाद जरूर आइएगा ऐप पर, क्योंकि टॉस के बाद आपको हर एक साइट के लिए 10-10 कॉम्बिनेशंस मिलेंगे, जैसे dream 11, my team 11। और कॉम्बिनेशंस क्या क्या है, बैटिंग फोकस, बॉलिंग फोकस, फिर ग्रैंड लीग में मीडियम रिस्क, लो रिस्क वगैरह वगैरह, ये सब चीजें होती हैं। और Fantasy Gully सिर्फ उन्हीं मैचेस के एनालिसिस नहीं देता जिसके वीडियोस बनते हैं, बाकी सारे मैचेस भी हैं। तो प्लीज Fantasy Gully पे आइए, सभी टूर्नामेंट्स चेक कीजिए और मजे से मजे उठाइए। चलिए, नमस्कार।